Hey what's up guys, Anuj here and welcome to DSA-One course। और आज की वीडियो के अंदर हम एक स्टैक का क्वेश्चन करने वाले हैं, largest area sub matrix with all ones. ठीक है, आपको एक मैट्रिक्स दे रखा है, इसके अंदर आपको बताना है कि लार्जेस्ट सब मैट्रिक्स जिसका सबसे ज़्यादा एरिया है वो कौन सा है और उसका एरिया क्या निकल के आ रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर देख रहे हो ये बहुत सारे वंस एंड जीरोस का एक मैट्रिक्स है और इसके अंदर जो सबसे बड़ा एरिया है, सबसे बड़ा जो rectangle या सबसे बड़ा जो सब मैट्रिक्स है जिसका एरिया सबसे ज़्यादा है विद ऑल वंस, वो ये है थ्री बाई फाइव का, इसलिए आंसर आपका फिफ्टीन। और भी इसके अंदर मल्टीपल ऐसे रेक्टेंगल्स हैं जिनके अंदर सारे सारे वंस हैं, जैसे कि आप ये देख रहे हो एक ये है सिक्स बाय टू का जिसका एरिया है ट्वेल्व, एक और बन रहा है इसके अंदर वो ये है, आप देख रहे हो फोर बाय थ्री का, इसका भी आपका ट्वेल्व है। और भी काफ़ी सारे बन रहे हैं इसके अंदर, एक ये टू बाय टू के भी बहुत सारे बन रहे हैं, थ्री बाय थ्री का भी एक बन रहा है, थ्री बाय थ्री का यहाँ भी बन रहा है, लेकिन लार्जेस्ट जो बन रहा है वो आपका ये थ्री बाय फाइव का बन रहा है फिफ्टीन। तो ये आपका क्वेश्चन है। अब एक और क्वेश्चन होता है इसी के अंदर ना, एक और क्वेश्चन होता है, वो होता है largest area square sub matrix. ठीक है, स्क्वायर सब मैट्रिक्स या फिर largest square matrix with all ones, वो क्वेश्चन होता है एक, वो इससे थोड़ा अलग क्वेश्चन होता है, उसको करने का एक तरीका होता है आपका डीपी को यूज करके, लेकिन वो नहीं देख रहे हम, हमारा क्वेश्चन थोड़ा अलग टाइप का क्वेश्चन है हमारा सब मैट्रिक्स मतलब rectangle. ठीक है, इसके अंदर rectangle भी हो सकता है। जब स्क्वायर होता है तब थो, थोड़ा ईजी हो जाता है, डीपी का यूज करके हम कर सकते हैं उसे। यहाँ पर थोड़ा सा अलग है ये तरीका, यहाँ पर थोड़ा अलग टाइप का क्वेश्चन बन जाता है ये, जैसे हम इसे बोलते हैं rectangle. तो जरा सोचो इसे हम किस तरीके से कर सकते हैं। एक छोटा सा मैं हिंट देता हूँ आप लोगों को, अगर हिंट की जरूरत है तो, कि ये वाला क्वेश्चन सॉल्व हो रहा होगा आपका लास्ट वाले क्वेश्चन की तरह जो हमने लास्ट वीडियो में देखा था, which was largest area histogram, उसी का यूज करके हम इसको करने वाले हैं। आप जरा सोचो कैसे करने वाले हैं। तो अगर आप लोगों ने सोचा होगा तो बहुत ही सही, अगर नहीं सोच पाए तो टेंशन मत लो, बहुत ही अच्छा एक लॉजिक और बहुत अच्छा तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ इसको करने के लिए। तो आपको करना क्या बेसिकली, इसमें आपको लार्जेस्ट एरिया इन हिस्टोग्राम वाले तरीके से ही करना है, लेकिन कैसे करना है, रो बाय रो आपको चलना है। ठीक है, पहले इस रो में चलो, इस वाली रो में, सबसे ऊपर वाली रो में, और इस वाली रो के अंदर देखो, अगर ये बेस होता, ये वाली लाइन, ये लाइन अगर बेस होती, ठीक है, अगर ये लाइन बेस होती तो कितनी बिल्डिंग्स बन रही है और उन बिल्डिंग से आपका लार्जेस्ट एरिया क्या निकल सकता है। तो यहाँ पर मैं एक एरे बना लेता हूँ, ये आपका एक एरे है जो कि सिर्फ टॉप वाली रो को कंसिडर कर रहा है, और इस वाली रो के लिए आपको अगर मान लो ये क्वेश्चन दे दिया मैंने, ये एरे दे रखा है आपको, ठीक है, और इसके लिए मैंने बोल दिया कि चलो इसके लिए लार्जेस्ट एरिया इन हिस्टोग्राम बताओ, तो कैसे करोगे आप लोग। तो ये वाला क्वेश्चन तो वही पहले वाले क्वेश्चन की जैसे हो गया कि आपको काफ़ी सारी बिल्डिंग्स दे रखी हैं और आपको बोल दिया कि चलो लार्जेस्ट एरिया बताओ, तो ये सारी की सारी हाइट वन है और यहाँ पर जीरो हाइट की बिल्डिंग है, तो क्या निकलेगा यहाँ से, तो वन बाय वन के ये दो हैं, तो यहाँ से आपका आ रहा है आंसर टू। ठीक है, कोई सा भी चूज कर लो, चाहिए ये चाहिए, तो यहाँ से आपका आ गया टू। ठीक है, तो आप बोलोगे ठीक है यहाँ से टू आ रहा है, ऐसा करते हैं आप थोड़ा नीचे चलते हैं, अब इस वाली लाइन को बेस मानते हैं। ठीक है, अब इस वाली लाइन को बेस नहीं मानते हैं, इस वाली लाइन को बेस मानते हैं। तो इस वाली लाइन को अगर बेस मानोगे तो यहाँ पर कितनी कितनी हाइट है बिल्डिंग्स की, तो यहाँ पर हाइट है टू, यहाँ पर हाइट है टू, लेकिन यहाँ पर हाइट है वन। ठीक है, क्योंकि इससे ऊपर कुछ नहीं है, तो इससे ऊपर कुछ नहीं है तो यहाँ पर हाइट वन है। तो इस एरे को हम अपडेट कर देंगे। इस एरे के अंदर पहले one one zero one one था, अब हो जाएगा इसके अंदर टू, क्योंकि इससे ऊपर वन था, यहाँ पर भी जाएगा टू, इससे ऊपर जीरो था तो हम बेसिकली वन एक इंक्रीमेंट कर दे रहे हैं अगर वन है तो, ठीक है। तो यहाँ पर भी वन है तो टू, यहाँ पर भी वन है तो टू। तो अब ये हो चुका है, ठीक है, एरे। तो इसके लिए भी अगर हम सेम तरीके से सॉल्व करेंगे तो two two one two two, तो क्या बनेगा, तो यहाँ से टू टू वाले से तो फोर बनेगा और वन वाले से आपका वन बाय फाइव का एक बनेगा तो फाइव बन जाएगा। तो यहाँ से हमारा आंसर आएगा फाइव। कैसे आ रहा है फाइव, जरा सोचो, ऐसा कुछ बन रहा है right, two two one two two, तो यहाँ से वन बाय फाइव का ये बन रहा है, जबकि यहाँ से बन रहा है आपका टू बाई टू और टू बाई टू के, तो फाइव आपका यहाँ से आ रहा है। तो इस तरीके से हमने इस वाली बेस के लिए देख लिया। अब इसी तरीके से हम नीचे चलते रहेंगे। अब इस वाली बेस के लिए सोचो, इस वाली बेस के लिए क्या होगा, अब इस वाली बेस के लिए क्या होगा, तो यहाँ पर देख रहे हो जीरो है। जैसे आपको जीरो मिलता है ना तो वैसे ही उससे ऊपर वाली बिल्डिंग को कंसिडर मत करो, क्योंकि यहाँ पर जीरो है तो इससे ऊपर तो कोई बिल्डिंग हो ही नहीं सकती है ना। तो जहाँ पे भी हमें जीरो मिल रहा है उससे ऊपर वाली बिल्डिंग, बिल्डिंग को हम कंसिडर नहीं करेंगे, वहाँ हम बोल देंगे कि हाइट एक्चुअली इसकी जीरो है। तो जब भी हमें जीरो मिले तो वहाँ डाल दो जीरो, अदरवाइज अगर वन मिल रहा है तो ऊपर जो भी था उसका आप इंक्रीमेंट कर दो, ठीक है। तो ऊपर था आपका टू, तो टू को इंक्रीमेंट कर देंगे तो हो जाएगा थ्री। वन मिला तो ऊपर क्या था, वन था, इंक्रीमेंट कर दो टू। वन मिला ऊपर क्या था, टू था, इंक्रीमेंट कर दो थ्री, अगेन यहाँ पर इंक्रीमेंट कर दो थ्री। तो अब हमारी हाइट हो चुकी है zero three two three three. तो यहाँ से आपका बनेगा टू और two multiply by four which is eight भी बन सकता है, या फिर three multiply by two six का भी बन सकता है। तो हम एट वाला ले लेते हैं, यहाँ से आएगा हमारा आंसर एट। कौन सा वाला है, ये ये वाला है, इस वाले बेस के लिए ये वाला rectangle, ठीक है, टू बाई फोर एट। अब अगेन अगले वाले बेस को कंसिडर करते हैं, इस वाले बेस को चलते हैं। तो यहाँ के लिए ये वन है तो इंक्रीमेंट हो जाएगा, जीरो से हो जाएगा वन। तो इसके लिए सिर्फ ये वन वाली हाइट की बिल्डिंग मानी जाएगी, क्योंकि ऊपर वाली हाइट की बिल्डिंग की तो नल हो गई, तो ये सिर्फ वन हाइट मानी जाएगी। यहाँ पर देखते हैं तो ये हो जाएगा आपका फोर, ये हो जाएगा आपका अगेन इंक्रीमेंट थ्री, सारे वन वन है तो इंक्रीमेंट हो जाएंगे, थ्री से फोर हो जाएंगे ये। तो अब यहाँ से क्या आंसर आ सकता है, तो यहाँ से आएगा आपका three multiply by four which is twelve भी आ सकता है, या फिर four multiply by two eight भी आ सकता है। तो ट्वेल्व वाला ज़्यादा है तो इसलिए ट्वेल्व ले लेते हैं, तो जाएगा ट्वेल्व। और ट्वेल्व कैसे आ रहा है आपका, ट्वेल्व यहाँ से आ रहा है, देख रहे हो, ये फोर बाई थ्री का। तो इसी तरीके से हम चलते रहेंगे यार, और आपका फिफ्टीन भी आ जाएगा, आपका आंसर यहाँ तक के लिए फिफ्टीन आएगा। तो आप लोगों को लॉजिक तो समझ में आ गया होगा, ठीक है। इस लॉजिक को जरा एक बार मैं कोड कर देता हूँ। कोड भी बहुत सिंपल रहने वाला है इसका। कोड के अंदर बेसिकली हम प्रीवियस क्वेश्चन जो था लार्जेस्ट हिस्टोग्राम वाला, उसी वाले फंडे को यूज़ कर रहे होंगे, उसी वाले फंक्शन को बेसिकली मैं यहाँ पे प्लग इन प्ले कर रहा हूँ और उससे हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो बहुत ही फैसिनेटिंग, बहुत ही इंटरेस्टिंग टाइप का क्वेश्चन था ये। जरा मैं इसका कोड भी कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने वही सेम लॉजिक कोड कर दिया, जरा देखते हैं किस तरीके से काम कर रहे हैं ये लॉजिक। तो सबसे पहले एक करंट रो बनाई है मैंने, जो करंट रो आपकी यहाँ से चलनी स्टार्ट होगी, ठीक है। तो इनिशियली करंट रो जो होगी वो पहली वाली ए जीरो होगी, ठीक है, ये ए हमारा मैट्रिक्स है। उसके बाद हमने मैक्सिमम आंसर निकाल दिया, जो मैक्सिमम आंसर मैंने इनिशियलाइज किया है वो इनिशियलाइज किया मैंने मैक्सिमम हिस्टोग्राम से। ये मैक्सिमम हिस्टोग्राम का मैंने कोड नहीं किया यार, ये वाला कोड अगर आपको देखना है तो लास्ट वीडियो देख लेना, सेम वही कोड है। उसके अंदर बेसिकली एक मैक्सिमम हिस्टोग्राम वाला ही क्वेश्चन था वो। उसके अंदर आप बेसिकली एक एरे पास करते हो और वो बताते हैं कि इस एरे को अगर एक हिस्टोग्राम बना होता तो क्या मैक्सिमम एरिया निकल के आ सकता था।
वही सेम कोड है ये वाला, ठीक है, वही वाला कोड हम कॉल करने वाले हैं यहाँ पर। तो हमारा जो करंट रो है फिलहाल है हमारी zero one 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 zero. तो इस वाले एरे के लिए बेसिकली हमने ये वाला कोड कॉल कर दिया है। तो ये हमें लाके रिटर्न करेगा, ठीक है। सपोज करो ये है हमारी करंट रो, ठीक है, ये करंट है, तो ये हमें लाके रिटर्न करेगा फोर, ठीक है। तो हमें यहाँ से मिलने वाला मैक्सिमम आंसर के अंदर फोर, तो ये हमें लाके देगा फोर। ओके, उसके बाद हम अगली वाली रो से स्टार्ट करेंगे, इस वाली रो से चलना स्टार्ट करेंगे और हम क्या करेंगे, एक एक करके सभी एलिमेंट्स पर जाएंगे और हम अपने इस करंट रो को अपडेट कर देंगे, ठीक है। करंट रो को हम किस तरीके से अपडेट कर रहे हैं, हम चेक कर रहे हैं कि अगर ये वाला इंडेक्स पर जो एलिमेंट है वो एलिमेंट अगर वन है तब तो करंट रो को आप इंक्रीमेंट कर दो, अगर जीरो है तो कुछ मत करो, ठीक है। तो किस तरीके से चल रहे हैं जरा देखते हैं। तो क्योंकि ये वन है तो हम इसको इंक्रीमेंट कर देंगे, जो वैल्यू पहले थी इसके अंदर, तो पहले वैल्यू थी जीरो, इंक्रीमेंट हो जाएगी वन, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका, जब आपका आई जीरो था तो ऐसा कुछ था ये, और जब आपका आई की वैल्यू वन होगी तो कैसा हो जाएगा ये करंट, तो यहाँ पे आपकी वैल्यू होगी इंक्रीमेंट, यहाँ भी वन है तो इंक्रीमेंट हो जाएगी टू, यहाँ भी वन है इंक्रीमेंट हो जाएगी टू, यहाँ भी वन है इंक्रीमेंट हो जाएगी टू, यहाँ जीरो है तो यहाँ कुछ नहीं होगा, जीरो ही रहने देते हैं, और यहाँ वन है तो इंक्रीमेंट हो जाएगी वन। अच्छा, जब जीरो है, जब जीरो है तो उसको भी हैंडल करना पड़ेगा ना। अगर ए आई आपका वन है तो ठीक है, else current row I, current row J equals to zero. तो ये वाला कोड मैं लिखा नहीं था पहले, अभी अभी ये लाइन डाली है मैंने एल्स वाली, कि अगर ये वन है, किसी भी इंडेक्स पर अगर वन है तब तो आप इंक्रीमेंट कर दोगे इसकी वैल्यू को, अगर किसी भी जगह पर जीरो है तो आप उस जगह पर जीरो लिख दोगे। तो क्योंकि यहाँ पर जीरो था तो इसलिए मैंने यहाँ पर जीरो लिख दिया। तो अब आपका एरे ये बन चुका है और इस एरे के लिए आप सेम कोड कॉल करने, करने वाले हो, करंट आंसर मैक्सिमम हिस्टोग्राम वाला, ठीक है। मैक्सिमम हिस्टोग्राम जो हमने लास्ट वीडियो में देखा था उसी कॉल कर देते हैं इस वाले एरे के लिए। तो क्या आंसर आने वाला है, तो वन के लिए आपका आ सकता है one multiply by four which is four, two वाले के लिए आ सकता है two multiply by three which is six, ठीक है। तो सिक्स आएगा यहाँ से आंसर, तो ये हमें ला के देगा six. I equals to two के लिए चलते हैं, अगली वाली रो के लिए चलते हैं, इस वाली रो के लिए। तो अगेन हमारा करंट वाला एरे हम बनाएंगे, अपडेट करेंगे। कैसे अपडेट करेंगे, क्योंकि यहाँ पर वन है तो अपडेट कर देंगे, इंक्रीमेंट कर देंगे, ठीक है। तो वन से हो जाएगा टू, यहाँ भी वन है तो इंक्रीमेंट कर देंगे, टू से हो जाएगा थ्री, यहाँ जीरो है तो हम इसे कर देंगे जीरो, यहाँ वन है तो इंक्रीमेंट कर देंगे, टू से हो जाएगा थ्री, यहाँ वन है तो हम इसे इंक्रीमेंट कर देंगे, जीरो से हो जाएगा वन, यहाँ भी वन है तो इंक्रीमेंट कर देंगे, वन से हो जाएगा टू। तो बेसिकली ये आपका बन गया। अगर ये वाली बेस होती, ये लाइन अगर आपकी बेस होती तो आप देख रहे हो यहाँ पर आपकी टू लेंथ है, यहाँ पे आपकी थ्री लेंथ है, यहाँ पे आपकी जीरो लेंथ है, यहाँ पे आपकी थ्री लेंथ है, यहाँ आपकी वन लेंथ है और यहाँ पे आपकी टू लेंथ है। तो यहाँ से आप हिस्टोग्राम बना लोगे और इससे आपका क्या आंसर आने वाला है जरा देखते हैं। तो इससे आपका आंसर आएगा टू के लिए तो हो जाएगा फोर और वन के लिए हो जाएगा आपका थ्री, तो यहाँ से आपका आएगा आंसर फोर, ठीक है। तो यहाँ से आपका जो आंसर आएगा वो आएगा फोर और वो मैक्सिमम आंसर अभी भी आपका सिक्स ही रहने वाला है। सिक्स कौन सा वाला है, सिक्स आपका बेसिकली ये वाला, ठीक है, ये आपका। अब अगली वाली रो पे चलते हैं, आई इक्वल्स टू थ्री के लिए करंट देखते हैं क्या बनता है।
तो अगेन क्योंकि ये वन है तो अपडेट कर देंगे टू से हो जाएगा थ्री, वन है अपडेट कर देंगे थ्री से हो जाएगा फोर, वन है अपडेट कर देंगे जीरो से हो जाएगा वन, वन है अपडेट कर देंगे थ्री से हो जाएगा ये फोर, वन है अपडेट कर देंगे हो जाएगा टू, जीरो है अपडेट कर देंगे हो जाएगा जीरो। अब देखते हैं यहाँ से क्या आंसर आता है। तो ये थ्री है तो थ्री के लिए हो जाएगा आपका थ्री टू ज़ा सिक्स, ठीक है, तो ये वाला आपका सिक्स बनता है। ये फोर है तो फोर के लिए आपका वन ही फोर ही रहेगा, वन के लिए आपका हो सकता है आ, ये फाइव हो सकता है, ठीक है, तो फाइव या फिर टू के लिए आपका हो सकता है फोर, ठीक है, या तो ये वाला आंसर हो सकता है टू के लिए फोर, या फिर आपका वन के लिए हो सकता है ये वाला फाइव। तो यहाँ से जो मैक्सिमम आंसर निकल के आ सकता है वो हो सकता है आपका थ्री टू या सिक्स, ये वाला सिक्स। तो यहाँ से आपका आंसर हो सकता है सिक्स, इसलिए जो ओवरऑल आंसर आपका आएगा यहाँ से वो आएगा सिक्स। वो आपके दो सब मैट्रिक्स हैं, एक आपका ये है थ्री बाई टू का, या फिर एक आपका ये है थ्री बाई टू का, ठीक है, इसलिए यहाँ से आपका आंसर आया सिक्स। तो आई होप आप लोगों को ये वाला कोड समझ में आ गया होगा, बहुत ही सिंपल कोड था। मैक्सिमम हिस्टोग्राम अगर आपको देखना है तो अगेन मैं रिकमेंड करूंगा कि लास्ट वाली वीडियो देख लेना, उसके अंदर मैंने मैक्सिमम हिस्टोग्राम कैसे सॉल्व होता है वो बता रखा है। वो आपका स्टैक का यूज़ कर रहा होता है, इसलिए इसे स्टैक में डाला हुआ है, ठीक है। तो ये था एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, आप लोगों को समझ में आ गया होगा आई होप। इसके साथ हम चलते हैं, इसके बाद वाली वीडियोस में हम देख रहे होंगे प्रीफिक्स, पोस्टफिक्स, इनफिक्स, इस टाइप की एक्सप्रेशन को, वो भी आपकी स्टैक से सॉल्व हो रही होती है, ठीक है। तो ये वाली वीडियो अगर आपको पसंद आई, कुछ समझ में आया तो लाइक कर देना। मैं मिलूंगा आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, चलते हैं इसके साथ, बाय बाय।